चलो ध्यान दो, अब इस नए लेक्चर में हम सीखेंगे IUPAC name of alkyl group. Heading डालिए। तो इस नए टॉपिक के अंतर्गत हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं IUPAC name of alkyl group. IUPAC name तो बाद में देखेंगे, पहले हम ये समझ लें कि alkyl group कहते किसको है। तो हमारा पहला जो हेडिंग होगा इसके अंतर्गत वह होगा alkyl group. इसको हिंदी में एल्काइल समूह कहा जाता है। जब किसी भी एल्केन से आप एक हाइड्रोजन निकालते हैं तब जो बनता है वही कहलाता है alkyl group. जैसे C H four, C H four एक कार्बन है तो नाम होगा ना मीथेन। इससे यदि आप एक हाइड्रोजन निकाल लो तो ये बचेगा क्या? सी एच थ्री। अच्छा, आपको ऐसा नहीं लगता है कि यदि ये सी एच थ्री बचेगा तो कार्बन का एक वैलेंसी खाली रह जाएगा? इसी को हम लोग बोलते हैं फ्री वैलेंसी। क्या बोलेंगे? इसी, इसी से कोई नया चीज जुड़ेगा या यही वैलेंसी पेरेंट चेन में साइड से कहीं जाके जुड़ जाएगा। जैसे देखो, ये कार्बन का मेन चेन है, मेन चेन है तो यदि हम इसमें कार्बन एगो जोड़ दें तो आपको नहीं लगता है कि ये सी एच थ्री होगा, चूंकि इसमें तीन को कार्बन लगेगा। एक्चुअल में इसी को कहा जाता है alkyl group, तब ना तुम इसका नाम कहते हो मिथाइल। सी एच फोर है तो मीथेन, एक हाइड्रोजन निकल गया, एल्केन मीथेन एल्काइल मिथाइल। तो इसी ग्रुप का नाम क्या है? मिथाइल ग्रुप। और ये कोई नया बात तुम्हारे लिए नहीं है, यह बात तुम जान रहे हो, नोमेनक्लेचर में कई बार तुम इसका उपयोग कर चुके हो। चलो पहला एग्जाम्पल था ये, उतारो तो जल्दी से। एल्केन अभी पूर्ण रूप से समाप्त नहीं हुआ है, उसका सारा रूल समाप्त हो गया है। अब कुछ एडिशनल चीज़ उसका आ रहा है जो आपको जानना चाहिए। ये आप सुनते होंगे कभी-कभी आइसोप्रोपेन, आइसोप्रोपाइल, इस तरह का नाम आपको बराबर सुनने के लिए मिलता होगा। वो सब एक्चुअल में है क्या, उस सब पर अभी हम लोग काम करेंगे। आइसो, नियो, सेकेंडरी ब्यूटाइल, इस सब तरह से कुछ कुछ नाम आते रहता है। समझिए आप इसको कि ये क्या है।
एक्चुअल में तुम जितना भी सब्सटीट्यूएंट देखा ना अभी तक, अरे IUPAC नाम लिखने में जितना भी सब्सटीट्यूएंट आया है वह सारा का सारा alkyl group ही तो है। जैसे दो कार्बन आया ऐसा, तो तुम इसको क्या बोला था, इथाइल। तो यहाँ पर दो कार्बन लगेगा, यहाँ तीन कार्बन लगेगा, यही ना है C H two C H three. और यदि हम इसमें एक हाइड्रोजन जोड़ दें तो ये हो जाएगा C H three C H three, इसी को हम लोग कहते हैं इथेन। तो हमारा जो दूसरा एग्जाम्पल है वह है C H three C H three. इससे यदि हम एक हाइड्रोजन निकालेंगे तो बताइए क्या बनेगा। पहले रुको, हाइड्रोजन निकालें कहाँ से सो बताओ, यहाँ से निकाले या यहाँ से निकाले कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो एक हाइड्रोजन निकलेगा तो बचेगा C H two C H three, और इसी ग्रुप का नाम होगा इथाइल या इथाइल ग्रुप। इस तरह से रूप, इस रूप में लिखा रहे तो इथाइल ग्रुप, और यदि यही सब्सटीट्यूएंट का काम करता तो हम कहते इथाइल, जैसा कि अभी तक बोल रहे थे। अब इसके अगले एग्जाम्पल की तरफ बढ़िए। अभी तक कितना कार्बन हम लिए हैं यहाँ, दो कार्बन। अब तीन कार्बन का, तीन कार्बन का एल्केन लीजिए, उससे आप एक हाइड्रोजन निकालिए, तो ये हो जाएगा C H three C H two C H three. ये क्या है पता है आपको, प्रोपेन। यहाँ से एक हाइड्रोजन निकालिए। सुनो अब, यहाँ से जब तुम एक हाइड्रोजन निकालोगे तो यहाँ पर दो तरह की बातें हो सकती है। आप यहाँ से हाइड्रोजन निकालो या यहाँ से निकालो, एक ही बात है। यहाँ से या यहाँ से एक ही बात है, चूंकि यह भी वन डिग्री का कार्बन है, यह भी वन डिग्री का कार्बन है। देखिए कैसे एक ही बात है, हम बताते हैं। यहाँ से एक हाइड्रोजन निकालोगे तो बनेगा C H two C H two C H three, और यदि तुम यहाँ से निकाला तो C H three C H two C H two. इसी को यदि हम पलट दें तो वही चीज़ नहीं हो जाएगा, दोनों सेम ही है ना। तो ये कहें, सॉरी ये कहें या ये कहें, मतलब इस एल्केन से ये बनाए या ये बनाए, दोनों एक ही बात है, कोई अलग-अलग बात नहीं है। तो हम इस दोनों में से किसी एक को ही कंसीडर करते हैं, दूसरे को मिटा देते हैं। मिटाते नहीं है, चलो हम और करके लिख देते हैं, चलेगा, कोई दिक्कत है इसमें? और अब सुनो, तो ये बना तुम्हारा पहला alkyl group और यहाँ से बनेगा दूसरा alkyl group. यदि तुम हाइड्रोजन बीच से निकाल लो तो एक अलग तरह का चीज़ बनेगा, और देखिए वो क्या बनेगा। बीच से निकालोगे तो वैलेंसी बीच में खाली होगा, सी एच टू हो जाएगा सी एच, सी एच, एक, एक ही एच ना बचेगा, एक एच तो निकल गया। इधर भी एक सी एच थ्री लगा हुआ है, लगा दीजिए, और एक सी एच थ्री इसमें इधर भी लगा हुआ है। यदि इस सी एच थ्री को हम नीचे भी लिखें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो हम बीच से हाइड्रोजन निकालने के बाद ऐसा लिखें या बीच से हाइड्रोजन निकालने के बाद ऐसा लिखें, आपको क्या लगता है बात बदल गया? ये दोनों सेम बात है, दोनों में बीच वाले कार्बन पर ही ना वैलेंसी फ्री है। बात समझ में आ रही है? तो ये अलग alkyl group हुआ, ये अलग alkyl group हुआ। अब हमारा काम है इस दोनों का नाम लिखना। अभी तुम नाम लिखे हो ना इसका इथाइल, अब यहाँ से जब तुम नाम लिखोगे तब तुम यहाँ पर उलझोगे अब नाम में, क्योंकि उलझन यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। देखिए अब पहले आप लिख लीजिए, ये लिखा हुआ हो या ये लिखा हुआ हो एक बात है, ये लिखा हुआ हो या ये लिखा हुआ हो एक बात है। तो प्रोपेन से कुल कितने तरह का एल्काइल बनना संभव हो पाया? दो तरह का। अब दोनों का हम एक एक करके नाम सेपरेटली लिखते हैं। पहला जो ये था C H two C H three और सी एच थ्री नहीं sorry C H two C H three, ये है प्रोपेन, तो इसका नाम होगा प्रोपाइल, इसका नाम होगा propyl, alkane alkyl propane propyl, या और करके ना इसको एन प्रोपाइल बोला जाता है, जहां पर एन का मतलब होता है नॉर्मल प्रोपाइल, और नॉर्मल प्रोपाइल का मतलब होता है वो स्ट्रेट चेन में जुड़ा हुआ है, कहीं बीच में कोई ब्रांचिंग वगैरह नहीं है। एन का यूज आप देखते होंगे लगातार रहता है लिखा हुआ, तो एन का मतलब नॉर्मल प्रोपाइल, नॉर्मल प्रोपाइल का मतलब साइड में फ्री वैलेंसी है और लगातार कार्बन जुड़ा हुआ है। तो पहला का नाम लिखा जा चुका है। अब ये जो बचा दूसरा, इसका नाम हम लिखते हैं। इसका नाम देखो क्या होता है, C H, C H three और सी एच थ्री। इसका नाम दो तरीके से लिखाता है। आप याद कीजिए यही ना सब्सटीट्यूटेड सब्सटीट्यूएंट बनता था, तो सब्सटीट्यूटेड सब्सटीट्यूएंट का नाम जैसे लिखते थे वैसे इसका भी नाम होगा। इसमें अब आपको पेरेंट चेन लेना पड़ेगा। पेरेंट चेन का एक एंड फिक्स है, वहीं पर होगा जहां पर फ्री वैलेंसी लगी हुई है, क्योंकि इसी फ्री वैलेंसी से ना वह मेन पेरेंट चेन से जुड़ेगा। तो बताइए कहां से कहां पेरेंट चेन लें? इस तरह से। आई बात समझ में? नंबरिंग भी उसी कार्बन से स्टार्ट होगा जहां पर फ्री वैलेंसी जुड़ा हुआ है। तो ये हो जाएगा वन और ये हो जाएगा टू। पहला पर ये कौन सा सब्सटीट्यूएंट लगा हुआ है? मिथाइल। तो पहला पर मिथाइल है तो इसका नाम हो जाएगा वन मिथाइल। और दो कार्बन का सेकेंडरी, एक्चुअल में ये सेकेंडरी चेन रहेगा जब नाम लिखाएगा तब, तो एक दो कार्बन के लिए इथ, और चूंकि यह भी alkyl functional alkyl group है, सॉरी, तो अंत में वाई एल, तो इसका नाम होगा वन मिथाइल इथाइल। लेकिन ध्यान रहे, जब हम मेन चेन में, मेन चेन के साथ जोड़ के इसका नाम लिखेंगे तो वहाँ पर इसका नाम स्मॉल ब्रैकेट में लिखाएगा। समझे काहे लिखाएगा ऐसा? समझ में आया आपको? नहीं समझ में आया? अरे हम पूछे समझ में आया तो बोलता है, बोले समझ में आया। बताइए इस दोनों का क्या मतलब है भाई? एक बार हम देख रहे थे कुछ एक कॉमेडी टाइप का कुछ दिखा रहा था, शायद कपिल वाला में दिखा रहा था, महाराष्ट्र की तरफ नहीं, कपिल वाला में नहीं, ये कुछ क-, कवि सम्मेलन में ये बात बोल रहा था। बोला कि महाराष्ट्र के भाई, भाई सुनिए, महाराष्ट्र की तरफ आप जब जाओगे तो महाराष्ट्र की तरफ पूछोगे कि भाई समझ में आ गया, हाँ बहुत बढ़िया। और यही चीज़ जब बिहार और यूपी की तरफ जाओगे, समझ में आ गया, हाँ समझ में आ गया। तो जिस समय यदि वो बोले नहीं यदि, तो ऐसे ऐसे करने से और ऐसे ऐसे करने से पते नहीं चलता है कि उसको समझ में आया या नहीं। तो कभी-कभी जो है ये समझ में आने का सिंबल है और कभी-कभी ये समझ में नहीं आने का, मतलब समझ में आने का सिंबल है, और कभी-कभी इसे नहीं भी समझ में आता है। तो प्रॉपर बोला कीजिए हाँ या ना, इसमें कुछ कन्फ्यूजन नहीं है। देखो तो यहाँ पर हम इसको स्मॉल ब्रैकेट में लिखेंगे, लेकिन इसका एक और नाम होता है कॉमन नेम सिस्टम में, और इसी को हम कहते हैं आइसोप्रोपाइल। डायरेक्ट इसका नाम क्या होता है? और इस, और सुनो, ये कोई सिस्टमेटिक तरीका नहीं है जिसको तुम समझोगे, ये तुमको हर हाल में याद रखना पड़ेगा। इसको बोला जाता है आइसो, आइसोप्रोपाइल। समझे? ये नाम आपको याद रखना पड़ेगा। सिस्टमेटिक नाम तुम सीख गए हो ना कि कैसे लिखाता है। अब कुछ कुछ बात अभी हम लिखेंगे जो तुमको याद रखना पड़ेगा। यही आइसोप्रोपाइल, यानी हम चाहें तो इसी को, उसी को यदि हम ऐसा लिखें तो ये भी क्या है, आइसोप्रोपाइल है। या फिर दो कार्बन का chain one two one methyl ethyl या आइसोप्रोपाइल। एक्चुअल में नोमेनक्लेचर में दोनों का यूज करता है, तो दोनों का यूज करता है तो आपको भी जानना चाहिए। ये पहले आप पूरा लिख लीजिए, फिर दो चार गो एग्जाम्पल ये वाला करा के तब हम आज छुट्टी देंगे। आज क्लास अभी चलेगा लंबा, जल्दी जल्दी उतारिए। अब हम ये चीज़ लिखने के बाद हाइड्रोजन को निकालने का काम नहीं करेंगे, अब हम डायरेक्ट ग्रुप लिखते हैं, alkyl group को, और तुम समझ लेना कि हम वहां से हाइड्रोजन निकालें। पहला दोनों, पहला और दूसरा दोनों का नाम लिख लिए सेपरेटली। इसी का यही वाला चीज़ ये है, इस नाम से जाना जाएगा, और यही दोनों चीज़ इस नाम से जाना जाएगा।
अच्छा, कभी-कभी ये ऐसा लिखा हुआ रहे तो क्या ये आइसोप्रोपाइल नहीं है? ये भी आइसोप्रोपाइल है। यही सब बात समझना होता है ऑर्गेनिक CHEMISTRY में। एक बार कार्बन घुमा दिया, पूरा का पूरा तुम घूम गए, हो गया तुम्हारा सारा का सारा कंसेप्ट धरा का धरा रह जाएगा। तुम चाहो तो इस कार्बन को यहाँ से हटा के तुम यहाँ लिख सकते हो, तुम चाहो तो इसको हटा के इधर लिख सकते हो, तुम चाहो तो इस फ्री वैलेंसी को इधर दे सकते हो। जो कार्बन पर जो है उसको इधर उधर किधरों घुमा घुमा के लिखोगे, कोई दिक्कत नहीं है। यही चीज़ केमिकल बॉन्डिंग पड़ता तो दिक्कत था। मिटा देना इसको। अब अगला alkyl group देखिए, देखो यहाँ C H two, C H two, C H two, C H three, ये इसको बोलते हैं हम लोग। अच्छा एक बात बताओ, इसमें यदि हम हाइड्रोजन जोड़ दें तो C H three, C H two, C H two, C H three हो गया। इसी को हम लोग कहते हैं ब्यूटेन। और यदि इसी को हम alkyl group बनाए, यहाँ से हाइड्रोजन निकाल लिए, तो इसको हम कहेंगे ब्यूटाइल ग्रुप। और ये नॉर्मल ब्यूटाइल ग्रुप है क्योंकि यहाँ पर किसी तरह का कोई ब्रांचिंग नहीं है, फ्री वैलेंसी साइड में लगा हुआ है, कहीं बीच में लगा हुआ नहीं है, तो इसी का नाम होता है नॉर्मल ब्यूटाइल। उतारिए फटाफट तेजी में। नहीं, कैसे नम, इसमें आपको नंबरिंग करने की क्या आवश्यकता पड़ गई? इसमें क्यों करेंगे नंबरिंग? इसमें कोई सब्सटीट्यूएंट है क्या? इसीलिए कोई नंबरिंग यहाँ पर नहीं होगा, यहाँ डायरेक्ट हो जा, हो जाएगा, इसका नाम डायरेक्ट लिखा जाएगा। नंबरिंग करने की आपको आवश्यकता तब पड़ेगी जब वहाँ ब्रांचिंग होगा, अदरवाइज नहीं। हो गया पूरा। सुनिएगा आप, इसको लिख लिए हैं, इसको लिखते जा रहे हैं, साथ साथ लिखते जाएगा क्योंकि हम इसी में एडिट कर करके आपको समझाते रहेंगे। मान लो यहाँ पर हम हाइड्रोजन जोड़ दिए तो अब ये हो जाएगा सी एच थ्री, अब ये नॉर्मल ब्यूटाइल नहीं बल्कि ब्यूटेन हो जाएगा। अब हम हाइड्रोजन, सुनो ध्यान से सुनना, अब यदि हम हाइड्रोजन यहाँ से निकालें या हाइड्रोजन यहाँ से निकालें कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, दोनों का नाम नॉर्मल ब्यूटाइल ही होगा। लेकिन यदि हाइड्रोजन हम बीच से निकालें तब बात बदल जाएगी। समझ में आया कैसे बदल जाएगी? यहाँ से निकाले या यहाँ से निकाले बात बराबर है, यहाँ से निकाले या यहाँ से निकाले बात बराबर है, और दोनों अपने आप में अलग है। यहाँ से निकालिएगा, यहाँ से मान लो निकाला तो ये देखो तो ऐसा लिखा है सी एच टू था तो एगो हाइड्रोजन निकलिए गया, एगो सी एच थ्री है तो सी एच थ्री को हम नीचे चाहें तो लिख सकते हैं। जनरली फ्री, फ्री वैलेंसी को साइड में दिखाना पड़ता है ताकि आपको आसानी से बात समझ में आ जाए। यहाँ पर सी एच टू और सी एच थ्री। अब तुम जरा यहाँ से निकाल के बताओ तो, यहाँ से एक हाइड्रोजन निकालोगे सी एच, अच्छा इससे जुड़ा हुआ है सी एच थ्री, जोड़ दो नीचे, और इसी से जुड़ा हुआ है सी एच टू और सी एच टू से जुड़ा हुआ है सी एच थ्री। देखिए ये और ये दोनों एक जैसा नहीं है।
दोनों सेम है और दोनों का सेम नाम होगा। यानी यहाँ से निकले या यहाँ से निकले बात, यहाँ से या यहाँ से निकले बात बराबर है और बात ये है। इसका नाम अब दो तरीके से लिखाएगा, चूँकि ब्रांचिंग हो गया है अब। बीच में जैसे ही फ्री वैलेंसी आया मतलब ब्रांचिंग हो गया। इसका नाम दो तरह से लिखाएगा। एक इसका नाम होता है सेकेंडरी ब्यूटाइल। इसको यदि तुम डायरेक्ट याद रख सकते हो तो डायरेक्ट याद रखो, सेकेंडरी ब्यूटाइल इसको कहते हैं। अदरवाइज ये कॉमन नाम सिस्टम में ये नाम है। अदरवाइज इसको IUPAC सिस्टम में लेके चले जाओ। यहाँ से लेकर यहाँ तक पेरेंट चेन, पहला, दूसरा, तीसरा, वन पर मिथाइल है, नाम हो जाएगा इसका आयु कंप्लीट IUPAC सिस्टम में वन मिथाइल और तीन कार्बन के लिए प्रोपाइल। अभी हम ब्रैकेट में नहीं लिख रहे हैं क्योंकि हम कंप्लीटली किसी कंपाउंड पर काम नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ alkyl group को लिख रहे हैं। यदि यही चीज़ किसी चेन में जुड़ जाता और तब इसका नाम लिखा था तो नाम तो यही लिखा था, लेकिन वहां पर हम इसको ब्रैकेट में लिखते। बात समझ में आ रही है? और यहां पर आपको ब्रैकेट की कोई आवश्यकता नहीं होगी। एक और बात, इसी सेकेंडरी ब्यूटाइल को ऐसे करके और करके लिखता है सेक ब्यूटाइल। ये सेक और टेन थीटा वाला नहीं है ये सेक, यहां पर सेक का मतलब सेकेंडरी है। अब हम आपको बताते हैं इसका नाम सेकेंडरी क्यों है। ये किस डिग्री का कार्बन है? थपिया ये देंगे नीचे उतारेगा। किस डिग्री का कार्बन है ये? टू डिग्री कार्बन है। ये कार्बन एक इधर से जुड़ा हुआ है और यही कार्बन एक इधर से जुड़ा हुआ है, बाकी कहीं तो नहीं ना जुड़ा हुआ है। फ्री वैलेंसी है तो वो कार्बन से थोड़ी जुड़ा हुआ है, जब जुड़ जाएगा तब वो थ्री डिग्री होगा। अभी तो आप alkyl group नॉर्मल पढ़ रहे हैं, इसीलिए हम लोग इसको सेकेंडरी ब्यूटाइल कहते हैं। समझ में आई बात? उतारिए। नहीं, आइसोब्यूटाइल कब कहेंगे उस पर हम चर्चा करेंगे। अब अभी आप जाइए ना, अभी आप आगे बढ़िए तो सही। सुनो, चार कार्बन का जब स्ट्रेट चेन लिए तो दो तरह का alkyl group बना, एक बार बगल से निकाले तब और एक बार बीच से निकाले तब। अब तुम क्या करो, चार कार्बन का ब्रांच एल्केन ले लो। ये अनब्रांच्ड एल्केन था ना, अब ब्रांच एल्केन ले लो। ब्रांच एल्केन लोगे तो C H three C H C H three C H three. देखो तो चार कार्बन का ऐसा भी कंपाउंड तो बनेगा एल्केन में, बोलिए हाँ या ना, बनेगा या नहीं? अब आप यहां से हाइड्रोजन को निकालने का प्रयास कीजिए। यहां से आप हाइड्रोजन निकालिएगा तो आपको दो तरह का बात निकलेगा, या तो हाइड्रोजन यहां से निकालो, यहां से निकालो, या यहां से निकालो, बात बराबर होगा, या फिर हाइड्रोजन यहां से निकालो, बात बराबर होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि वह भी वन डिग्री कार्बन, यह भी वन डिग्री कार्बन, यह भी वन डिग्री कार्बन, कहीं से निकालेंगे एक टाइप का बात आएगा, और ये थ्री डिग्री का कार्बन है, इसीलिए यहां से जब निकालेंगे तो बात बदल जाएगी। और हम निकाल के बताते हैं आपको कि अलग अलग क्या क्या आएगा।
लिख लिया है ये पूरा। चलिए अगला एग्जाम्पल है, इससे हम एक हाइड्रोजन निकालेंगे। इससे जब हम एक हाइड्रोजन निकालेंगे तो हमको जो पहला कंपाउंड मिलेगा, यहाँ पर हम ज़्यादा जगह नहीं है, यहाँ हम नहीं लिख रहे हैं, तुम अपना अपने तरीके से लिख लेना कॉपी में। पहला जो स्ट्रक्चर मिलेगा उसमें यहाँ, यहाँ या यहाँ कहीं से निकालोगे, फैन बंद कीजिए जल्दी जल्दी फैन बंद कीजिए, इसको छोड़ दीजिए, इसको छोड़ दीजिए। चलो ध्यान दो इधर, शांत हो जाइए। अब लाइट, लाइट वाला स्विच ऑन कीजिए, तो स्टार वाला स्विच ऑन कीजिए तो वहां पर। अब पांच मिनट में छुट्टी दे देंगे, आप परेशान मत होइए। देखो यहाँ हाइड्रोजन यहां से निकले, यहां से निकले या यहां से निकले, बात बराबर होगा। देखो कैसे बराबर होगा, पहले हम यहां से निकाल के बताते हैं। ये हो जाएगा C H two, C H, C H three, C H three. बोलिए ऐसा ही होगा ना? यदि आप तुम यहां से निकालते हो, यदि, यदि यहां से निकालते हो तो फ्री वैलेंसी के साथ सी एच टू बचेगा, फ्री वैलेंसी के साथ सी एच टू है, इस सी एच टू से सी एच जुड़ा हुआ है, इस सी एच टू से सी एच जुड़ा हुआ है, और इस सी एच से एक सी एच थ्री इधर और एक सी एच थ्री इधर जुड़ा हुआ है, तो इस सी एच से C H three, C H three दो को जुड़ा हुआ है। सेम यहाँ भी हो जाएगा, तो कोई अंतर आने वाला नहीं है। लेकिन दूसरा तब बात बदल जाएगा जब हम कार्बन हाइड्रोजन कहाँ से निकालने, बीच से। तो अब ये बनेगा सी, जो हाइड्रोजन था बेचारा निकला, अब कार्बन के साथ कुल कितना सी एच थ्री जुड़ा हुआ है, तीन। समझ में आई बात? तो यहां से कुल दो गो स्ट्रक्चर मिलेगा अलग अलग alkyl group. इसी का नाम है आइसोब्यूटाइल, इसी का नाम क्या है, आइसोब्यूटाइल, और इसी का नाम है टर्शियरी ब्यूटाइल। टर्सरी ब्यूटाइल या इसी को टर ब्यूटाइल भी कहते हैं। जल्दी से उतार लीजिए, छुट्टी दे देते हैं। इसी यूनिट को आइसोब्यूटाइल और इसी को टर्सरी ब्यूटाइल कहेंगे। और सुनो, इसका IUPAC सिस्टम में नाम खुद से लिख सकते हो। ये पेरेंट चेन यहां से यहां तक होगा, वन टू थ्री, नाम होगा टू मिथाइल, दूसरा पर मिथाइल है ना रे, और तीन कार्बन के लिए प्रोपाइल। तो ये हुआ कंप्लीट IUPAC सिस्टम में नाम, और ये हुआ कॉमन नाम। और इसका जो हम नाम लिखे हैं, ये दोनों एक है और ये दोनों ये दोनों तो एक ही हो गया, इसका IUPAC सिस्टम में नाम क्या होगा? यहाँ से लेकर यहाँ तक पेरेंट चेन होगा। One two, one one dimethyl ethyl नाम होगा इसका वन वन डाईमिथाइल इथाइल तो इसका नाम हो जाएगा वन वन डाईमिथाइल इथाइल। क्या हुआ? ये ये किसका? अरे यार सुनो, इसका जो नाम है ये ये नाम और ये नाम दोनों सेम है, सिर्फ ये कॉमन सिस्टम में है याद करने वाला और ये सिस्टमेटिक नाम है। मतलब इसका दो नाम है, दोनों में से कोई लिख दोगे सही हो जाएगा। और इसका भी दो नाम है, एक टर्सियरी ब्यूटाइल या टर्ब्यूटाइल और दूसरा सिस्टमेटिक नाम है वन वन डाईमिथाइल इथाइल। तो इस दोनों में कोई लिख दोगे सही हो जाएगा। नहीं, बहुत हल्ला तमाशा किया तुम सब, अब बैठो थोड़ा देर गर्मी में, ऐसे तुम थोड़े समझेगा। हाँ बैठ चलेगा मेरा मन, हल्ला भी तो पीछे ही से करता है ज़्यादा। बस एक लास्ट एग्जाम्पल है जहाँ पर ये आके ख़त्म हो जाएगा, इसीलिए इसको ख़त्म करके छोड़ेंगे। इसी में एक होता है नियोपेंटाइल, उसको आप सीख लीजिए, ये लास्ट है, क्योंकि ये सब ऐसा कॉमन वर्ड है ऑर्गेनिक CHEMISTRY में जो आते रहता है, फिर बंद हो जाएगा, ये ख़त्म हो जाएगा। हाँ, आगे में जो बैठे हुए ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। देखो इधर सुनो, अगला एग्जाम्पल, अरे नीचे उतरे, ये कार्बन है, कार्बन टोटल चार बॉन्ड बनाता है, मान लो चारों के साथ सी एच थ्री जुड़ जाए। सबसे पहले तुमको बता दें, इस कंपाउंड का तुम IUPAC नाम लिख सकते हो, क्या नाम होगा? यहां से यहां तक पेरेंट चेन वन टू थ्री, नाम होगा two two dimethyl propane. Parent chain तीन कार्बन का, दूसरा पर मिथाइल मिथाइल दो बार लगा हुआ है, नाम हो जाएगा टू टू डाईमिथाइल, तीन कार्बन के लिए प्रोपेन। तो ये हुआ इसका IUPAC नाम। IUPAC नाम तुमको लिखने आता है, हम तुमको बता देते हैं इसका कॉमन नाम, इसको बोलते हैं नियोपेंटेन। ये इसका कॉमन नाम है। कॉमन नाम जो होता है ना, ये याद करने वाला नाम होता है, इसका कोई सिस्टम नहीं होता, ये लाइलाज है, ये याद कीजिएगा याद रहेगा, अन्यथा कोई सिस्टम दूसरा नहीं है। और IUPAC नाम जो होता है वो कंसेप्ट के आधार पर नाम लिखाता है, तो कंसेप्ट वाला नाम तुम जान ही रहे हो। अब तुम ये बताओ हमको कि यदि हम इससे एक हाइड्रोजन निकालें तो क्या बनेगा और कितने तरह का बनेगा?
इससे जब तुम हाइड्रोजन निकालोगे तो या तो यहाँ से निकालोगे या यहाँ से या यहाँ से या यहाँ से, कहीं से भी निकालोगे ना, एक ही तरह का बात आएगा और वो ये आएगा। C H two C C H three C H three C H three. इसी का नाम होता है नियोपेंटाइल। एन पेंटाइल और नियोपेंटाइल में अंतर समझ में आया? एन पेंटाइल का मतलब पाँच कार्बन का सीधा चेन, और नियोपेंटाइल इसको बोलेंगे जो आपके सामने दिख रहा है। अच्छा, इसी का IUPAC सिस्टम में नाम, यहाँ से यहाँ तक पेरेंट चेन वन टू थ्री, नाम हो जाएगा टू टू डाइमिथाइल प्रोपाइल। समझे? इसका कॉमन नाम सिस्टम alkyl group का खत्म हो गया है और एक एग्जांपल देखिए एल्केन खत्म करेंगे, कल स्टार्ट होगा साइक्लो एल्केन। अब जो इतना बात आप सीखे हैं ये कहाँ पर उपयोग में आता है हम आपको ये बताते हैं। जान तो ले लेंगे तुम्हारा पढ़ाते पढ़ाते। चलो सुनो इधर, जल्दी से आप लोग इसका नाम लिख लीजिए। बस दो एग्जाम्पल है और आज का ये लास्ट एग्जाम्पल है, इसके बाद मैं कोई भी एग्जाम्पल लिखने वाला नहीं हूँ। बस आपको इस दोनों का IUPAC नाम लिखना है। सुनो ध्यान से, ये कोई alkyl group नहीं है। अरे यह कोई alkyl group नहीं है, यह एल्केन का नाम आ गया, alkyl group का काम खत्म। इससे ऊपर ही alkyl group आप सब पढ़ लिए। अब हम आपको बताते हैं कि जो पढ़े हैं उसका क्या उपयोग है, बुक कैसे इसका यूज करता है। एक काम करें, बता दें जल्दी में इसको। एक्चुअल में जो बताना चाह रहे हैं उसको सीख लीजिए आप। पेरेंट चेन तो तय है कि यहाँ से यहाँ तक होगा, यही होगा हमारा सब्सटीट्यूएंट, और यही है ना alkyl group. इस alkyl group को तुम काट के बाहर निकालो तो, तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। तुम जरा देखो तो आइसोप्रोपाइल को लिखे हो आइसोप्रोपाइल, एक्चुअल में ये है आइसोप्रोपाइल। नंबरिंग कर दीजिए आप, किधर से किधरों से करोगे क्या बात होगा। इसका नाम हो जाएगा फोर आइसोप्रोपाइल और सात कार्बन के लिए हेप्टेन। आई बात समझ में? और कोई इसको कंप्लीट IUPAC सिस्टम में लिखना चाहेगा तो उसको क्या करना पड़ेगा, सेकेंडरी चेन लेना पड़ेगा। सेकेंडरी चेन लेना पड़ेगा तो ये ये हो जाएगा, फिर वन टू, इसका नाम हो जाएगा फोर वन मिथाइल ethyl, bracket close, और सात कार्बन के लिए हेप्टेन। अब आप देखिए एक ही कंपाउंड का दो दो नाम सीख चुके हैं आप। एक सब्सटीट्यूएंट को जब कॉमन सिस्टम में लिख देते हैं तब, और कंप्लीट IUPAC सिस्टम में लिखते हैं तब। तो अब आपको यदि आइसोप्रोपाइल, टर्सरी ब्यूटाइल इस सब तरह का वर्ड मिले तो आप समझ लेना कि वो कैसे लिखा गया होगा। उसी प्रकार तुम इसका नाम नहीं लिख सकते हो। इसी को ना कहा जाता है टर्सियरी ब्यूटाइल, टर्सियरी ब्यूटाइल इसको कहते हैं। और पता है ये टर्सियरी ब्यूटाइल का है, जहां पर टर्सियरी ब्यूटाइल पढ़ा था ये थ्री डिग्री का कार्बन, इसीलिए इसको हम लोग टर्सियरी ब्यूटाइल कहते हैं। नाम लिखो इसका, यहां से लेकर यहां तक पेरेंट चेन होगा। नंबरिंग एक बार फिर से इधर से करें या उधर से करें कोई फर्क नहीं पड़ता है। One two three four five six seven, चौथा कार्बन पर टर्सियरी ब्यूटाइल है। नाम हम ऊपर पर लिख दे रहे हैं, यहाँ पर नाम हो जाएगा फोर टर्ब्यूटाइल, ऐसे ही लिखता है बुक। टर्ब्यूटाइल का मतलब टर्सियरी ब्यूटाइल, पूरा का पूरा यदि लिखना चाहते हैं तो। और सात कार्बन का है तो ये भी क्या हो जाएगा, हेप्टेन। और यदि हम चाहें तो इसका एक और नाम लिख सकते हैं, सेकेंडरी चेन लेना पड़ेगा, वन टू, नाम हो जाएगा इसका वन वन डाइमिथाइल इथाइल। ये तो इसका सब्सटीट्यूएंट का नाम हुआ। ये किस पोजीशन पर लगा हुआ है, फोर पोजीशन पर, four one one dimethyl ethyl और लास्ट में हेप्टेन। अब किसी को कोई दिक्कत है तो बोलिए। समझ गए आप यहाँ तक? अब आप एल्केन पूरा कर चुके हैं। अब हम लोग कल पढ़ेंगे साइक्लो एल्केन। साइक्लो एल्केन में अभी तक तुम एक भी ऐसा स्ट्रक्चर देखा जिसमें रिंग का निर्माण हुआ था? अब हम देखेंगे जिसमें रिंग का निर्माण होता है उसका नाम कैसे लिखाता है। तो एल्केन सीख लीजिए, साइक्लो एल्केन सीख लीजिए, बाद में की समझिए आप सब सीख चुके हैं। बस गाइड करते रहेंगे, आप फटाफट करते रहिएगा। जो टाइम लगेगा एल्केन और इसी सब में लगता है। बैठिए आप लोग।